Good evening students, welcome to SRS IAS and Law Academy. आज की जो हमारी करंट अफेयर की न्यूज़ होगी ये social इशू से रिलेटेड होगी, उसी के साथ साथ geography से रिलेटेड होगी और उसी के साथ साथ पॉलिटी से रिलेटेड होगी। तो आज की जो हमारी करंट अफेयर की न्यूज़ जो है वो है demand of Meiteis for ST status. तो देखते हैं सबसे पहले ये न्यूज़ में क्यों है। तो रिसेंटली जो अभी जो है All Tribal Student Union of Manipur ATSUM, इन्होंने जो है एक सॉलिडेरिटी मार्च जो है वो निकाला था, क्योंकि ये जो थी डिमांड जो थी माइती कम्युनिटी को इंक्लूड करने में इन the list of जो स्टेट की शेड्यूल्ड ट्राइब लिस्ट है उसमें इंक्लूड करने की डिमांड जो थी वो माइती कम्युनिटी जो है वो निकाल रही थी। तो उसी के रिगार्डिंग जो है एक मार्च जो है वो निकाला गया था All Tribal Student Union of Manipur के द्वारा। ये मार्च जब निकाला जा रहा था तो ये मार्च जो है ये वायलेंट क्लैशेस में कन्वर्ट हो गया, क्योंकि जो ऑर्डर दिया था मणिपुर हाई कोर्ट ने, उन्होंने ये कहा था कि स्टेट जो है उसको जो है अपनी 10 साल पुरानी रिकमेंडेशन जो है उसको जो है वो परस्यू करना चाहिए, जिसमें ये कहा जाता है कि जो एसटी स्टेटस जो है नॉन ट्राइबल माइटी कम्युनिटी को वो जो है वो दे देना चाहिए। तो उसी वजह से ये ट्राइबल जो था, ये मार्च जो निकाला गया था जो मणिपुर हाई कोर्ट जो है उसके ऑर्डर के अगेंस्ट ये मार्च जो है वो निकाला गया था, तो वो जो है क्लैशेस में, वायलेंट क्लैशेस में जो है वो कन्वर्ट हो गया। तो इसी वजह से ये जो है आपकी माइती कम्युनिटी न्यूज में आ गई है। तो अब इसके बारे में देखते हैं कि जो माइती कम्युनिटी जो है ये क्यों चाहती है एसटी स्टेटस। आपकी ये जो माइती कम्युनिटी जो है, जो वहां पे अभी मुद्दा जो है वो चल रहा है, तो इसको जो है माइती कम्युनिटी को लीड किया जा रहा है by Scheduled Tribe Demand Committee of Manipur के द्वारा, STDCM के द्वारा। ये डिमांड कर रही है 2012 से ही कि इनको ST status जो है वो दे देना चाहिए, और ये asking to provide them with constitutional safeguard, कि उन्हें जो है कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड जो है वो मिल सके ताकि वो प्रिजर्व कर सके अपने कल्चर को, लैंग्वेज को और आइडेंटिटी को। माइतीज जो है वो ये आर्ग्यू करते हैं कि they were recognised as a tribe before the merger of Manipur, कि जब वो मणिपुर में जब उन्हें मर्ज जो है वो नहीं किया गया था उससे पहले उनको जो है रिकॉग्नाइज किया जाता था इंडिया के द्वारा ही कि वो जो है एक ट्राइब है, ठीक है, यानी कि माइतीज को जो है पहले एक ट्राइब के तौर पे रिकॉग्नाइज किया जाता था, लेकिन 1949 में क्या किया गया, मणिपुर जो था उसको मर्ज कर लिया गया इंडिया के साथ। उसके बाद से इनका मैतीज जो है उनका ये कहना है कि उनकी आइडेंटिटी जो है वो लॉस्ट होती जा रही है जब से उन्हें जो है इंडिया के साथ मर्ज किया गया है। As a result of being left out of the scheduled tribe list, the Meitei community feel marginalized and victimized without any constitutional protection. तो जैसे ही उन्हें जो है इसके साथ मणिपुर के साथ मर्ज किया गया और उन्हें एसटी लिस्ट जो है उसमें इंक्लूड नहीं किया गया, तब से लेके जो है ये खुद को मार्जिनलाइज जो है वो फील करते हैं और विक्टिमाइज जो है वो फील करते हैं। तो ये जो कम्युनिटी जो है जो माइतीज के साथ साथ जो है जो कमेटी जो है उनकी STDCM, इन्होंने क्या किया, इन्होंने स्टार्ट किया माइतियन या माइती कि इन्हें ग्रेजुअली जो है इनका मार्जिनलाइज जो लैंड जो है, जो कि इनका एंसेस्ट्रल लैंड जो है वो धीरे धीरे जो है वो मार्जिनलाइज जो है वो किया जा रहा है। जो इनकी पॉपुलेशन जो थी 1951 में 59% of the total Manipur population जो है वो हुआ करती थी, वो 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग जो है वो पॉपुलेशन सिर्फ और सिर्फ 44% जो है वो रह गई है। उनका ये मानना है कि अगर उन्हें एसटी स्टेटस जो है वो दे दिया जाता है तो वो लोग जो है अगर उन्हें एसटी स्टेटस मिल जाता है तो वो चीज जो है वो एसटी स्टेटस जो है वो इनको हेल्प करेगा इनका एंसेस्ट्रल लैंड जो है उसको प्रिजर्व करने में, इनकी ट्रेडिशंस जो है उसको प्रिजर्व करने में, इनका कल्चर और लैंग्वेज जो है वो प्रिजर्व करने में, और उसी के साथ साथ इन्हें सेफगार्ड प्रोवाइड करवाएगा अगेंस्ट the outsiders. तो ये सारी मांगे जो हैं ये माइती कम्युनिटी की है। तो अब देखते हैं कि किस तरीके से अगर कोई भी कम्युनिटी जो है या कोई भी ट्राइब जो है अगर उन्हें एसटी लिस्ट में जो है वो इंक्लूड करना है तो उसका प्रोसेस जो है वो क्या होता है। The process of including a community in the list of ST follows a set of modalities. तो उसके लिए एक सेट ऑफ मॉडलिटीज जो है वो सेट आउट किया गया है और इसको एस्टेब्लिश किया गया था 1999 में। तो ये सेट ऑफ मॉडलिटीज जो है 1999 में जो है इनको सेट किया गया था कि अगर कोई पर्टिकुलर कम्युनिटी जो है वो एसटी स्टेटस चाहती है तो उसको कौन कौन से प्रोसीजर्स के थ्रू जो है वो होके गुजरना होगा। तो सबसे पहले आपकी रिस्पेक्टिव स्टेट जो है, जिस स्टेट के लोग जो है शेड्यूल्ड ट्राइब की मांग कर रहे हैं वो रिस्पेक्टिव स्टेट, या अगर कोई पर्टिकुलर ट्राइब है अगर वो यूनियन टेरिटरी में रहता है तो उस यूनियन टेरिटरी की गवर्नमेंट जो है वो सबसे पहले एक प्रपोजल जो है इंक्लूजन का प्रपोजल जो है वो इनिशिएट करेगी। उसके बाद वो प्रपोजल जो है वो यूनियन ट्राइबल अफेयर मिनिस्ट्री जो है उसके पास जाएगा। Then उसके बाद जो है अगर वो वहां से उसको अप्रूवल मिल जाता है तो then वो अप्रूवल प्रपोजल जो है वो आपका office of registrar general of India के पास जो है ORGI जो है उसके पास जाएगा। Then अगर ORGI जो है उस अप्रूवल को जो है उस प्रपोजल को जो है वो अप्रूव कर देते हैं कि इस पर्टिकुलर कम्युनिटी को या इस पर्टिकुलर ट्राइब को जो है शेड्यूल्ड ट्राइब में इंक्लूड कर लो, तो अगर वो उस इंक्लूजन के लिए जो है अपना अप्रूवल दे देते हैं तो then वो प्रपोजल जो है national commission for scheduled tribe जो है उनके पास जाएगा। अगर वो भी उस प्रपोजल को जो है अप्रूव कर देते हैं तो वो उस प्रपोजल को फॉरवर्ड कर देंगे कैबिनेट के पास। Then cabinet क्या करेगी, एक अमेंडमेंट जो है वो लेके आएगी कॉन्स्टिट्यूशन शेड्यूल्ड ट्राइब ऑर्डर्स 1950 में। तो उस पर्टिकुलर ट्राइब का नाम जो है उस कॉन्स्टिट्यूशन शेड्यूल्ड ट्राइब ऑर्डर 1950 में जो है वो इंक्लूड कर दिया जाएगा एंड then वो पर्टिकुलर ट्राइब जो है वो शेड्यूल्ड ट्राइब जो है वो घोषित कर दिया जाएगा।
सितंबर 2022 में जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो है वो सर्टेन कम्युनिटीज जो थी उनको शेड्यूल ट्राइब में इंक्लूड किया है। तो ये भी आपके current affair point of view से ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट जो है ये हो जाता है। तो वो कौन कौन सी ट्राइब्स जो है उनके नाम देख लेते हैं। सबसे पहले आपकी भिंजिया ट्राइब, ये है छत्तीसगढ़ की। Then उसके अलावा है नारी कोरावन और कुरी विकारन, ठीक है, ये तमिलनाडु का ट्राइब है। ये दो ट्राइब्स इनको शेड्यूल ट्राइब में इंक्लूड किया है। उसके अलावा बेटा कोराबा, ये है कर्नाटका का ट्राइब। Then है हाथीस, ये हिमाचल प्रदेश का ट्राइब है। एंड then last है आपका गौंड कम्युनिटी, ये है उत्तर प्रदेश की, ठीक है। तो इन सबको 2022 में जो है ये आपकी शेड्यूल ट्राइब लिस्ट के अंदर जो है इनको इंक्लूड किया गया है। तो आज की जो हमारी क्लास थी वो मैतीस के बारे में थी कि किस तरीके से वो जो है शेड्यूल ट्राइब में इंक्लूड होने की मांग जो है वो कर रहे हैं और कहां तक उनकी मांग जो है वो जायज है, तो और क्या क्या प्रोसेस रहता है आपका किसी भी पर्टिकुलर ट्राइब को शेड्यूल ट्राइब में इंक्लूड करने के लिए, तो वो सारा हमने आज की क्लास में देखा। इस क्लास के जो नोट्स हैं वो आपको सेंड कर दिए जाएंगे हमारे टेलीग्राम चैनल पे, और जो हमारे वेरियस व्हाट्सएप ग्रुप जो हैं वहां पे भी इसके नोट्स जो है वो आपको सर्कुलेट कर दिए जाएंगे। उसके अलावा हमारे वेरियस कोर्सेज के बारे में इंफॉर्मेशन लेने के लिए आप हमारे स्क्रीन पे दिए नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो आज की जो हमारी क्लास थी वो यहीं तक थी। Thank you so much.